गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मेरा नाम CA Sumit Garg है और मैं अपने चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो किसी भी GST अपडेट के रिगार्डिंग नहीं है, रेदर ये उन सभी अपडेट्स के रिगार्डिंग है जिससे GST में जो प्रोफेशनल्स हैं और टैक्स पेयर्स हैं परेशान हैं। टैक्स पेयर्स और प्रोफेशनल्स में प्रोफेशनल्स ने काफ़ी बार ट्राई किया है कि GST काउंसिल्स को बताया जाए कि इंटरेस्ट के प्रोविज़न से जो ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी पे है उससे टैक्स पेयर को क्या दिक्कत आ रही है, जो रिकन्सिलेशंस हैं उसमें क्या दिक्कत आ रही है, GST सिस्टम फेलियर्स हैं उसमें क्या दिक्कत आ रही है, 36(4 की इम्प्लीमेंटेशन है उसमें क्या दिक्कत आ रही है, आईटीसी की ब्लॉकेज है उसमें क्या दिक्कत आ रही है, रिफंड्स के जो प्रोसीजर्स हैं उसमें क्या दिक्कत आ रही है। लेकिन गवर्नमेंट अड़िग है और गवर्नमेंट कहती है कि GST सबसे सरल टैक्स है। इसी के चलते हुए आज प्रोफेशनल्स का गुस्सा सामने आ गया है और उन्होंने AHMEDABAD में जो उस्मानपुरा स्थित GST की बिल्डिंग है उसके सामने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। आज प्रदर्शन का पहला दिन था, उसमें आप एक फ़ोटो देख सकते हैं। ये प्रदर्शन जो प्रोफेशनल्स लोग हैं बिल्कुल साइलेंट तरीके से अपना प्रदर्शन कर रहे हैं GST में हो रहे अपडेट से, जो कि टैक्स पेयर फ्रेंडली नहीं है। न्यूज़ में जो वर्ड यूज़ किया जा रहा है वो अप्रोर यूज़ किया जा रहा है कि AHMEDABAD में ये जो प्रोफेशनल्स लोग हैं ये उछल कूद या उत्पात मचा रहे हैं। सबसे पहले आज जो GST सिस्टम में गड़बड़ी है आज उसके बारे में बात कर लेते हैं। आप सभी को पता है कि जिनकी भी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है उनकी ड्यू डेट 20 फरवरी 2020 है, लेकिन पोर्टल आज भी उस ड्यू डेट को स्टेट वाइज लिस्ट के हिसाब से 22 और 24 फरवरी दिखा रहा है। इसी के रिगार्डिंग इन्होंने एक अलर्ट इशू किया है कि 5 करोड़ से ऊपर वाली जो टैक्स पेयर्स हैं उनकी ड्यू डेट 20 फरवरी ही है, जो पोर्टल पे ड्यू डेट दिखाई जा रही है वो गलत है। तो ये भी समझ रहे हैं कि पोर्टल्स इनके पूरी तरीके से अपडेटेड नहीं है और कुछ ना कुछ technical glitches day by day आते ही रहते हैं। आप देख सकते हैं न्यूज़ का टॉपिक है uproar at commercial and sales tax department over glitches in GST filing. तो जितने भी प्रोफेशनल्स हैं Gujarat sales tax bar association के, आज उन्होंने प्रोटेस्ट किया है GST डिपार्टमेंट के सामने। आइए देखते हैं। The Gujarat Sales Tax Bar Association, as a part of protest against the filing process under the GST regime, approached the tax official in AHMEDABAD for clarification on online process. इन्होंने जस्ट इतना पूछा कि ऑनलाइन प्रोसेस कैसे होती है रिटर्न, हमें बता दीजिए, क्योंकि एक एक रिटर्न को फाइल करने में इतना टाइम हमारा जाता है। This procedure is lengthy and complicated. It takes 2 to 3 hours to file one GST return. आप सभी को पता है कि जैसे हम GST रिटर्न फाइल करना चाहते हैं सिस्टम क्रैश हो जाता है।
इन्होंने यहाँ पर अपनी एक स्टेटमेंट भी दी है, today we went to Rajya Kar Bhavan with business peoples and we saw that the staff members themselves are not up to date. They themselves have, have accepted that they don't know how to file the return. जो स्टाफ हैं उन्हें ही नहीं पता कि रिटर्न कैसे फाइल करनी है। Plus it is not possible to file the return as there is a problem with the system. We are not against the GST. तो गवर्नमेंट इस अगर कभी इसे न्यूज़ में लाती है तो वो यहाँ पर प्रचार करेगी कि प्रोफेशनल जो है GST के अगेंस्ट है। तो ये अपनी स्टेटमेंट में कोट कर चुके हैं that we are not the against GST but we are against the system and the problem in the compliance. We have protested so that the system is simplified. हमारी सिर्फ एक ही डिमांड है कि सिस्टम सिंप्लीफाई होना चाहिए। We approached for comment M K Bhandari, deputy commissioner commercial tax e governance Gujarat. He said he was not authorised to speak with the media. तो वो मीडिया, ये जो प्रोफेशनल्स लोग हैं ये मीडिया नहीं है, रेदर ये टैक्स पेयर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं जो GST को इम्प्लीमेंट करने में सरकार की मदद कर रहे हैं। तो एटलीस्ट जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं, कमिश्नर्स हैं, इनकी ड्यूटी है कि वो टैक्स पेयर को भरोसा दिलाएं कि जल्द से जल्द उनकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट की जाएंगी। तो मैं इस वीडियो के ज़रिए जस्ट आपको इतना बताना चाहता हूं कि प्रोफेशनल्स लोगों को दूसरे प्रोफेशनल्स की तरह एटलीस्ट सिंपल वे में प्रोटेस्ट करना होगा ताकि GST में जो हमारे साथ हमारे को प्रॉब्लम आ रही हैं उन प्रॉब्लम का जल्द से जल्द बेसिस पे निपटारा हो सके। आप सभी को पता है कि जो गवर्नमेंट है वो डे टू डे चेंजेस कर रही है, वो चेंजेस टैक्स पेयर फ्रेंडली बिल्कुल भी नहीं है और गवर्नमेंट उस पर अड़िग है, वो उन्हें चेंज भी नहीं करना चाहते। अभी तक आप देखेंगे सेक्शन 51 का प्रोवाइजो जो टैक्स पेयर फ्रेंडली है इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है। तो काफ़ी सारी ऐसी अमेंडमेंट्स हैं जो टैक्स पेयर फ्रेंडली होते हुए भी अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं की गई है। अगर आप फॉर्म PMT 09 की बात करते हैं तो वो भी अभी तक पोर्टल पर अप्रूव्ड नहीं किया गया है, जबकि उसके रिलेटेड लॉ रूल सब कुछ इम्प्लीमेंट हो चुके हैं, लेकिन फॉर्म अभी तक अवेलेबल नहीं है। अगर आप देखेंगे एनुअल रिटर्न जो 18-19 की ड्यू है 31 मार्च को, वो भी अभी तक पोर्टल पर अवेलेबल नहीं कराई गई है और बाद में प्रोफेशनल्स की गलती बताई जाती है। तो सभी प्रोफेशनल्स को एक साथ इकट्ठा होके शांत तरीके से GST के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करना होगा ताकि हमारी सबकी बातों को सुना जा सके। Thank you so much.